Good morning friends, jobs and career में फिर से एक बार आपको स्वागत है। तो आज मैं बात करने वाला हूँ IOCL के बारे में। तो IOCL मतलब इंडियन ऑयल कॉर्पोरेशन लिमिटेड, इस, इससे एक JOB ऑफर कर रहा है, वो टोटली अप्रेंटिसशिप का JOB है और 469 वैकेंसीज है। तो इसमें आप अप्लाई करने के लिए आपका प्रोसीड्योर क्या रहेगा, एजुकेशन क्वालिफिकेशन क्या रहेगा, साथ ही साथ आप कैसे अप्लाई करेंगे, सारी जानकारी यहाँ पे मैं आपको देने वाला हूँ। तो वीडियो को जरूर लास्ट तक देखना और अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लेना, क्योंकि आपको डेली बेसिस JOB का इन्फॉर्मेशन चाहिए तो इस चैनल में बने रहना। तो चलो देखते हैं आज के JOB के बारे में। तो मैं पहले ही बता चुका हूँ, Indian oil oil corporation limited मतलब IOCL से जो RECRUITMENT है वो 469 वैकेंसीज है। ऑब्वियसली ट्रेड अप्रेंटिस का JOB है, मतलब technical and non technical trade यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो इसका लास्ट डेट जो रहेगा 25 अक्टूबर, उससे पहले आपको अप्लाई करना होगा। तो 5 अक्टूबर से एप्लीकेशन शुरू हो चुका है। तो ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। और अभी तक JOB आपको कहाँ पे मिलेगा वो लोकेशन अभी तक डिस्कस किया गया नहीं है। और यहाँ पे आपको ऑर्गेनाइजेशन जो है वो IOCL भी है। और टोटल जो पोस्ट है यहाँ पे आप बहुत सारे पोस्ट है आप देख सकते हैं, टेक्नीशियन अप्रेंटिस, और यहाँ पे देखिए ट्रेड अप्रेंटिस, और यहाँ पे देखिए ट्रेड अप्रेंटिस अकाउंट्स के लिए, डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए और डोमेस्टिक डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए। तो ये सारे पोस्ट में आप अप्लाई कर सकते हैं, मतलब टेक्निकल एंड नॉन टेक्निकल दोनों ही यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो मतलब आप नॉन टेक्निकल है, मतलब आपको कोई टेक्निकल कोर्स नहीं है, फिर भी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। परमानेंट JOB नहीं होगा, आप अप्रेंटिस का पोस्ट होगा। और यहाँ पे मैं माफ़ी चाहता हूँ, परमानेंट लिख दिया तो अप्रेंटिस का होगा प्राइवेट सेक्टर में। और यहाँ पे फ्रेशर्स जरूर यहाँ पे अप्लाई करिए। और 18 से 24 इयर्स तक आपको एज लिमिट होना चाहिए। सिलेक्शन होगा आपका जो रिटन टेस्ट होगा पहले, तो उसके बाद आपको ट्रेड टेस्ट देना पड़ेगा, मतलब आपका ट्रेड जो है उसी ट्रेड में आपको टेस्ट देना पड़ेगा। तो एप्लीकेशन चार्जेस कुछ भी नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट अप्लाई कर सकते हैं। सैलरी मतलब आपको स्टाइपेंड जो मिलेगा, अप्रेंटिस में कोई भी सैलरी नहीं मिलता, स्टाइपेंड मिलता है। तो स्टाइपेंड जो मिलेगा तो स्टाइपेंड आपको अभी तक डिस्कस किया गया नहीं है। तो आप जिस पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हैं तो उस पोस्ट में अप्लाई करिए, उसके बाद आपको स्टाइपेंड पता चल जाएगा। तो यहाँ पे एजुकेशन क्वालिफिकेशन के बारे में बात करूँ तो यहाँ पे देखिए टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए आपको 3 इयर्स और 2 इयर्स का आपको एक्चुअली आईटीआई पास आउट होना है। और आप 3 इयर्स का डिप्लोमा भी कंप्लीट कर चुके हैं तो अप्लाई कर सकते हैं। जिसमें ट्रेड होना चाहिए, देखिए बहुत सारे ट्रेड है, mechanical engineering, automobile engineering, electrical engineering, electrical and telecommunication engineering, और यहाँ पे इलेक्ट्रॉनिकल एंड इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग। तो बहुत सारे ट्रेड है। और देखिए electronics and radio communication engineering, instrumentation and control engineering, and यहाँ पे देखिए instrumentation and processing control engineering और इलेक्ट्रॉनिक्स इंजीनियरिंग। तो बहुत सारे पोस्ट है, जिस कोई भी एक पोस्ट में कोई भी एक रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट से, कोई भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से आप पास आउट हो तो अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद ट्रेड अप्रेंटिस के लिए आपको full time bachelor degree pass out होना चाहिए, मतलब ग्रेजुएशन पास आउट होना चाहिए, वो भी कोई भी गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज यूनिवर्सिटी से।
ट्रेड अप्रेंटिस अकाउंट्स के लिए आपको फुल टाइम बैचलर डिग्री होना चाहिए, वो भी कॉमर्स डिपार्टमेंट में कोई भी गवर्नमेंट इंस्टीट्यूशन से पास आउट होना चाहिए। डेटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आपको ट्वेल्व पास, मिनिमम ट्वेल्व पास होना चाहिए, बट बट बिलो ग्रेजुएट मतलब ग्रेजुएट भी आपका ग्रेजुएट हो चुके हैं तो आप इसमें नहीं अप्लाई कर सकते। तो बिलो ग्रेजुएट आपको बता चुके हैं तो मतलब मिनिमम आपको ट्वेल्व पास हो तो आप अप्लाई कर सकते हैं। देखिए आप डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए अप्लाई करना चाहते हैं और आप ग्रेजुएट ऑलमोस्ट कर चुके हैं तो आप ग्रेजुएट के सर्टिफिकेट सबमिट मत करिए, आप ट्वेल्व के सर्टिफिकेट सबमिट कर दीजिए, तभी आप सिलेक्शन हो जाएगा। और यहाँ पे देखिए डोमेस्टिक डाटा एंट्री ऑपरेटर के लिए आपको मिनिमम ट्वेल्व पास होना चाहिए, वो भी बिलो यहाँ पे ग्रेजुएट पास होना चाहिए। आ, साथ ही साथ यहाँ पे डोमेस्टिक डाटा एंट्री ऑपरेटर में आपको स्किल टेस्ट स्किल होना चाहिए और नेशनल स्किल क्वालिफिकेशन फ्रेमवर्क से आपको पास आउट होना है। तो ये सारे डेटा आपको मैं आपको दिखा चुका हूँ, जिस पोस्ट में अप्लाई करना चाहते हैं उसका सारे जानकारी आप लीजिए, उसके बाद अप्लाई करिए। एप्लीकेशन का प्रोसीजर लास्ट डेट मैं पहले ही बता चुका हूँ, ट्वेंटी फिफ्थ अगस्त सॉरी अक्टूबर, तो उससे पहले आपको अप्लाई करना होगा। तो यहाँ पे देखिए बहुत सारे लिंक दिया गया है, आप अप्लाई ऑनलाइन नोटिफिकेशन, तो पहले अप्लाई नोटिफिकेशन आप चेकआउट कर लीजिएगा, नोटिफिकेशन में क्लिक करना तो यहाँ पे सारी जानकारी आपको मिल जाएगा, कौन सा कौन सा जगह पे आपको JOB मिलेगा। यहाँ पे देखिए सभी जगह पे आपको JOB मिल सकते हैं, हर कोई हर कोई स्टेट में यहाँ पे एलिजिबिलिटी है और जिस स्टेट में आप अप्लाई करना चाहते हैं उस स्टेट में आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। तो नोटिफिकेशन को ध्यान से पढ़ लीजिएगा जी, आप उसके बाद अप्लाई करिएगा। तो यहाँ पे अप्लाई ऑनलाइन करने से पहले आपको कुछ जी अप्रेंटिस है, तो इसीलिए आपको ट्रेड अप्रेंटिस रजिस्ट्रेशन और टेक्निकल अप्रेंटिस रजिस्ट्रेशन, मतलब आपको जो ट्रेड है, जो ट्रेड डिपार्टमेंट से अप्लाई करना चाहते हैं तो यहाँ पे क्लिक here में क्लिक करिए, और जो टेक्नीशियन मतलब जो टेक्नीशियन डिपार्टमेंट से अप्लाई करना चाहते हैं वहाँ पे क्लिक करिए। और दोनों ये देखिए दोनों जो गवर्नमेंट का साइट है इस दोनों साइड ओपन हो जाएगा। तो ये ट्रेड अप्रेंटिस के लिए और यहाँ पे सॉरी ये टेक्निकल अप्रेंटिस के लिए, यहाँ पे ट्रेड अप्रेंटिस के लिए। ट्रेड अप्रेंटिस के लिए आपको राइट साइड में रजिस्ट्रेशन बटन दिखाई देगा, वहाँ से आप रजिस्ट्रेशन कर लीजिएगा। और यहाँ पे टेक्नीशियन अप्रेंटिस के लिए यहाँ पे एनरोल ऑप्शन दिखाई दे, दे रहा है, तो इस एनरोल में जाकर एनरोल कर दीजिएगा। इस दोनों एनरोल करने के बाद आपको अप्लाई ऑनलाइन में क्लिक करना होगा, तो इस पेज ओपन हो जाएगा। यहाँ पे आपको नीचे click here for active opening, तो यहाँ पे आपको क्लिक करना होगा। तो यहाँ पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे देखिए जो Indian oil recruitment non executive, यहाँ पे जो ऑप्शन बटन दिखा रहा है इसमें क्लिक कर दीजिए। यहाँ पे क्लिक करने के बाद आपके सामने इस फॉर्म को ओपन हो जाएगा, यहाँ पे कुछ डेटा ओपन हो जाएगा। तो ऊपर आप how to apply option button में भी क्लिक कर सकते हैं, तो कैसे अप्लाई करना है इसका प्रोसीजर पूरा आपको यहाँ पे दिख जाएगा, उसके बाद आप अप्लाई करिए। तो आशा करता हूँ पूरा डिटेल्स आपको जानकारी मिल चुका होगा, तो जल्द से जल्द अप्लाई कर दीजिए। और अभी तक मेरे टेलीग्राम चैनल में ज्वाइन नहीं हुआ तो जरूर ज्वाइन हो जाइए, और चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए। और साथ ही साथ आपको डेली बेसिस जीके जीआई का नॉलेज चाहिए तो इस चैनल में जाकर ज्वाइन हो जाइए। मिलते हैं अगले JOB लेके, तब तक के लिए अच्छे से रहिए, अपने ख्याल रखिए, बाय बाय।